नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं canara bank gold loan scheme के बारे में। तो gold loan schemes पे हम ऑलरेडी वीडियोस बना चुके हैं, J and K bank gold loan, P N B gold loan. तो gold loan जो है एक बहुत ही सिंपल तरीका है लोन लेने का। अगर आपके पास एक्स्ट्रा गोल्ड पड़ा है जिसका आप ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं तो आप उसके अगेंस्ट इजीली लोन ले सकते हैं। बहुत ही सिंपल और हैजल फ्री लोन है और इंटरेस्ट रेट भी इसमें ज़्यादा चार्ज नहीं होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप canara bank से किस तरह से gold loan ले सकते हैं, क्या-क्या documentation होगी, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, इंटरेस्ट रेट क्या चार्ज होगा, margin क्या होगा, security क्या होगी, चा-, चार्जेस क्या होंगे। और इसके अलावा हमारे चैनल पे आपको ऑलमोस्ट सभी लोन स्कीम्स के रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे, जिनका लिंक आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो अगर आप canara bank से या किसी भी बैंक से gold loan लेना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप भी इस स्कीम का लाभ उठा पाएँ। मैं हूं आपका दोस्त रोहित, स्वागत करता हूं आप सबका techie pandit में, और जुड़े रहिए हमारे साथ और भी ऐसे इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों gold loan का जो पर्पस है, जैसे कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन में ही बता दिया था कि इसका जो पर्पस है वो किसी भी कंटिजेंसी, मतलब किसी भी ज़रूरत को पूरा करने के लिए आप ले सकते हैं। वो आपकी कोई मेडिकल रिक्वायरमेंट भी हो सकती है, बच्चे की पढ़ाई हो सकती है, या कोई भी कंटिजेंसी है, आपको कोई रिक्वायरमेंट है, मैरिज है आपकी, या कोई बिजनेस में इन्वेस्ट करना है, तो किसी भी पर्पज़ के लिए आप ये gold loan ले सकते हैं। gold loan की एक ये खासियत है, ये फीचर है कि ये बहुत हैजल फ्री होता है, बहुत सिंपल होता है। इवन कि सेम डे ही में ही अगर आप आज ही गोल्ड लेके जाएंगे बैंक के पास, सेम डे ही बैंक आपको लोन दे देगा, क्योंकि इसमें बैंक को ज़्यादा कुछ करना नहीं है। बैंक के वैल्यूअर जो है वो गोल्ड का अप्रेज़र जो है गोल्ड का अप्रेजल करेगा, बस that's all. Bank उसको गोल्ड को रख लेगा और उसके अगेंस्ट आपको लोन दे देगा, और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी इसमें रीजनेबल होता है as compare to other loans.
तो eligibility criteria क्या है इसमें? कोई भी एसबी अकाउंट होल्डर इसके लिए एलिजिबल है जिसका बैंक के साथ सेटिस्फैक्ट्री डीलिंग हो, मतलब बैंक मैनेजर जो है वो सेटिस्फाइड होना चाहिए कि जो कस्टमर है वो अच्छे से डील कर रहा है। अदरवाइज़ कोई न्यू कस्टमर को भी दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि ऑलरेडी कोई एग्जिस्टिंग कस्टमर ही हो, नया कस्टमर भी इसके लिए एलिजिबल है, नया अकाउंट खुलवा के वो भी लोन ले सकते हैं। क्वांटम क्या रहेगा? मिनिमम कम से कम पचास पाँच हज़ार रुपये और मैक्सिमम जो है बीस लाख रुपये इस स्कीम के अंडर आप ले सकते हैं। तो ये जो ये तो बैंक्स टू बैंक वेरी करता है, कई लोग पंद्रह लाख मैक्सिमम देते हैं, कई लोग दस लाख देते हैं। तो मैक्सिमम canara bank का जो बीस लाख है, बाकी प्रोसीजर सेम ही रहता है। एक इंटरेस्ट रेट में थोड़ा बहुत फ़र्क आता है बैंक टू बैंक और क्वांटम में, और repayment भी मोस्टली बैंक्स की सेम ही है। जैसे canara bank बीस लाख दे रहा है, कुछ बैंक दस लाख या पंद्रह लाख भी देते हैं। बट ये डिपेंड करेगा कि आपके पास गोल्ड कितना है। मैक्सिमम का मतलब ये नहीं है कि आपको बीस लाख ही मिल जाएगा, आपके पास गोल्ड कितना है उसमें से margin माइनस करने के बाद ही आपको लोन मिलेगा। documentation, इसमें कुछ खास documentation है नहीं, क्योंकि आपको गोल्ड के अगेंस्ट मिलेगा तो सिंपल आपका केवाईसी लिया जाएगा, एड्रेस प्रूफ, आईडी प्रूफ, और उसके बाद में आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा ज्वेलर से, वो बैंक का अप्रेजर बैंक ही आपको देगा, बस that's all. इससे ज़्यादा कुछ इसमें प्रूफ्स नहीं चाहिए। इंटरेस्ट रेट, हाँ इंटरेस्ट रेट जो है ये सेम नहीं रहते हैं, इंटरेस्ट रेट चेंज होते रहते हैं। जो प्रेजेंट रेट है आपकी स्क्रीन पे है R L L R plus point seven five percent, और जो प्रेजेंट आर एल आर है canara bank की वो सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट है, और पॉइंट सेवन फाइव जोड़ के बन जाएगा सेवन पॉइंट सिक्स फाइव। तो बहुत ही नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट है और ये प्रेजेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है। तो इंटरेस्ट रेट आप जब भी लोन लें आप प्रेजेंट रेट्स वेबसाइट पे चेक कर लें या बैंक विजिट कर लें, क्योंकि रेट्स जो हैं ये चेंज होते रहते हैं। तो अभी का रेट आप देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन पे। तो repayment, gold loan का repayment जो है ट्वेल्व मंथ्स में रीपे करना होता है। मोस्टली सभी बैंक्स का ऐसे ही है, gold loan जो है वो बारह महीने के लिए ही होता है। हाँ, अगर आप नहीं चुका पा रहे हैं या आपको पैसों की ज़रूरत है तो आप सेम डे खुलवा बंद करवा के नया लोन फिर से खुलवा सकते हैं। एक तरह से आप रिन्यूअल बोल लीजिए या नए से आपका लोन हो जाएगा, उसको आप अगले साल फिर से कंटिन्यू कर सकते हैं।
तो repayment इसकी जो है बुलेट पेमेंट भी हो सकती है। आप चाहें तो आप इंटरेस्ट भी मंथली सर्व कर सकते हैं और लास्ट में जब बारह महीने ख़त्म हो तो आप पूरा प्रिंसिपल दे सकते हैं। दोनों तरीके आपके पास अवेलेबल हैं, पर बेटर यही है कि आप मंथली इंटरेस्ट देते रहें और प्रिंसिपल लास्ट में दे दें। अगर आप मंथली इंटरेस्ट भी नहीं देंगे, लास्ट में प्रिंसिपल में ऐड होके वो बहुत ज़्यादा अमाउंट बन जाता है, थोड़ा मुश्किल रहता है। तो आप हो सके तो उसको मंथली ईएमआई में कन्वर्ट करवा लें या अपने हिसाब से कुछ कन्वीनियंट ईएमआई करके उसको रिपे करते रहें ताकि आपको बारह महीने के बाद एक साथ पैसा ना देना पड़े। उसके बाद में एक स्वर्ण ओवरड्राफ्ट स्कीम है, इसमें टू इयर्स का repayment है और स्वर्ण एक्सप्रेस स्कीम भी है एक, जिसमें सिक्स मंथ्स का बुलेट repayment है। बुलेट repayment होता है वन शॉट में जो आप पेमेंट करते हैं। और security क्या रहती है लोन में? तो gold loan में तो security यही रहती है कि आप जो भी गोल्ड देते हैं वो बैंक उसको प्लेज कर लेता है और अपने तिजोरी में, लॉकर में, सेफ डिपॉजिट में रख देता है और वो लोन तब तक बैंक के पास रहता है जब तक कि आप लोन पूरा रीपे ना करते। और एक और कंडीशन है मोस्टली बैंक्स में यही है, जो बैंक्स हैं ज्वेलरी के अगेंस्ट लोन करते हैं। और ज्वेलरी के अगेंस्ट लोन करने का एक कारण और भी हो सकता है, क्योंकि बैंक्स जो हैं वो कभी नहीं चाहते हैं कि आप लोन रिपे ना करें और बैंक को खुद आपका सोना बेचना पड़े। तो बैंक ऐसा कभी नहीं चाहता। बैंक चाहता है कि बैंक को उस इंटरेस्ट टाइम पे मिल जाए और कस्टमर अपना गोल्ड ले जाए। और इसीलिए बैंक जो है वो ज्वेलरी के अगेंस्ट लोन करते हैं, क्योंकि ज्वेलरी के साथ लोग थोड़ा इमोशनली अटैच्ड होते हैं, लेडीज़ खासकर वो थोड़ा इमोशनली अटैच्ड होते हैं और वो अपनी ज्वेलरी को छुड़ाने की कोशिश करते हैं, इसलिए वो लोन रीपे करते हैं इंटरेस्ट के साथ। और कॉइन के अगेंस्ट बैंक लोन देता है, लेकिन मैक्सिमम वेट जो है वो 50 ग्राम रखा गया है। कॉइन के केस में 50 ग्राम से ज़्यादा बैंक लोन नहीं देता है। उसके अलावा चार्जेस, तो चार्जेस भी वेरी करते हैं bank to bank, time to time. तो स्वर्ण लोन के लिए है point five percent of the loan amount, minimum five hundred और मैक्सिमम फाइव थाउजेंड। और स्वर्ण ओवरड्राफ्ट स्कीम उसमें भी सेम है। और स्वर्ण एक्सप्रेस स्कीम में fifty percent of the charges applicable to Swarna loans. तो स्वर्ण लोन में जितना है उसके फिफ्टी परसेंट, मतलब point two five percent loan amount का। तो ये ये थे चार्जेस। उसके अलावा margin भी रहता है। तो आपका जितना भी गोल्ड होता है उसको बैंक का वैल्यूअर जो है उसकी वैल्यूएशन करता है उसकी वैल्यूएशन करने के बाद उसका वो ग्रॉस वेट निकालता है, उसके बाद नेट वेट निकालता है। तो ग्रॉस वेट तो पूरा वेट हो गया गोल्ड का, उसके बाद नेट वेट निकालते हैं, उसमें से जो अगर कोई नग वगैरह लगे हैं, स्टोन्स वगैरह लगे हैं, उनको सबको माइनस किया जाता है। उसके बाद में इम्प्योरिटीज़ को भी माइनस किया जाता है, उसके बाद ही उसका नेट वेट निकलता है। और gold loan जो होता है वो नेट वेट पे ही करते हैं बैंक्स, ग्रॉस वेट पे लोन नहीं होता है। तो उसके बाद नेट वेट के बाद उसमें से कुछ margin होता है, 25% तक, 25 टू 30% तक margin होता है। उसके बाद 60 टू 70% वैल्यू को ही बैंक लोन करते हैं। तो ये था canara bank gold loan. तो कैसा लगा दोस्तों आपको आज का ये वीडियो? कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। Thank you for watching.